नमस्कार आप देख रहे हैं हर्याना नियूज एक्स्प्रेस और मैं हूँ आके साथ चबी आईए रुख करते हैं इस वक्त की बड़ी ख़बर क्यों आप मामले को संग्यार में लेते हुए पुलस अधिक्षक विक्रांत भूशन ने सभी ठाना प्रबंध को और सी आईए को निर्देश दिये थे कि आरुपियों को जल्द से जल्द पकड़ा जाए और उनके खलाव सकत कारवाही की जाए इसके तहत सी आईए नार नौल की टीर में अटेरी चेत्र में लाठी डंडों समेत अवैर हतियार के बल पर युवक का अपरहन कर उसके साथ मार्प उस्टाश में पुलस ने पता लगा है कि आरुपियों ने आपसी रड़ाई जगरे के चलते वारदात को अंचाम दिया था कि आईए नार नौल की टीम ने इस मामले में अवैर हतियार सप्लाई करने वाले आरुपी आरेफ उफ चुभी को गरुफतार किया है पुलस कप्तान की और से अवैर हतियार रखने के शौकीन बदमाशों के खिलाफ करी कारवाही की जारी है पुलस अधिक्षक विपरांत पूशन के लिततों में जिला पुलस की और से इनके कार्यकार में अब तक करीब साथ अधिक अवैर हतियार बनाने वालों को भी पकड़ा किया है और अवैर हतियार बनाने का सामान बरांत कर जब्द किया लिए है शिकात का धार पर थाना अटेली में पुलिस ने भाती दंड सहीता और आम्स एट की धाराओं के पैट मामना दर्शी लिया है नर्नौल्च अमारे समबाता था गुल्षन कुमार की रिपूर्ट ये हमने एक आम्स अप्लायर पकड़ा है बिसिकली एक सो नकिस नंबर मुकदमा दर्शी वा था इस साब में पीएस अटेली में मुकदमा 365-385 का था जिसमें एक प्रवीन सोनी नामा भट्टी को अपरन किया गया था उस अंदर में हमने पांच वेक्तियों को गिप्तार किया था चोवीस पांच 2022 को जो कि देवा गैंग से थे और उनसे हमें चार कंट्रीमेड वेपन और चार लाइब राउंग मिले थे एक अमित और सोनू सुरानी गाउं का उसके फर्दान साथ में आया था कि वो जो चार असला जो हमें पहले वरामद हुए थे वो एक आरिफ चुरी है जो कि मतुरा का रहने वाला है जो कि असला बनाता और सप्लाइब भी करता है उससे वह उसलिए लिखे हैं फिर हमने मारे कि आरिफ चुरी को गवतार किया और उससे हमें ये 20-315 बोर के असला और जो मैनुफेक्टरिंग मिशिनरी होती है नसलों के लिए वो बरामद हुए पांच अरोपी पहले गवतार हुए और अब हम सोर्स तक पहुंचे हैं कि वेपन कहां से आया थे हमने अब सोर्स जो बन सप्लाइर के बारे में तो अब अभी हम खुश्ची नहीं कर सकते जो अभी तक सामने आया है जितने भी हमारी आमजाट की रिकवरी हुए है ये जो सोर्स करते हैं जो सप्लाइर है वो हमारे जिले के नहीं है ना तो राजस्तान के किसे डिस्टिक पाएगे हैं या कि चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और ताजा खबरों के लिए बैल आइकोन को दबाना न भूलें